हेलो फ्रेंड, मैं आप लोगों का वेलकम करती हूँ। जो लोग मेरे चैनल में नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें। आज मैं आप लोगों को बिल्कुल आसान तरीके से घर पे कॉफ़ी कैसे बनाते हैं, चलिए आज मैं आपको ऐसी रेसिपी बताऊंगी। वीडियो को पूरा देखें, स्किप ना करें। ये मैं आपको ब्लेंडर जार में बना के दिखाऊंगी और ये बहुत ही Tasty और Yummy बनती है। चलिए बनाने चलते हैं। कि देखिए, मैंने ब्लेंडर जार ले लिया है। अब मैं इसमें छः टेबल स्पून शक्कर ऐड करूँगी, देख सकते हैं आप। उसके बाद मैं इसमें तीन tablespoon dark coffee add करूँगी। ये देखिए, नेस की कॉफ़ी है ये, ये मैंने ले लिया है। ये तीन टेबल स्पून मैं इसमें ऐड करूँगी। ये देखें, आप ध्यान रखें, कॉफ़ी से ज़्यादा शक्कर होती है। शक्कर मैंने छः टेबल स्पून लिया है और कॉफ़ी मैंने तीन टेबल स्पून लिया है। अब इसे हम इसका एक पाउडर बना लेंगे इस तरीके से। देख सकते हैं आप, मैंने पाउडर बना लिया है। अब इसके बाद मैं इसमें बर्फ़ ऐड करूँगी। ये देखिए, मैंने छोट बर्फ़ के छोटे-छोटे जो पीस होते हैं फ्रिज में रख दिए थे, इसके बाद मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अब इसे भी ब्लेंड कर लेंगे। ये देखिए, इसके बाद हम इसे फिर से खोलेंगे और इसके बाद किसी चीज़ से हम इसको चला लेंगे। आप देख सकते हैं बहुत अच्छा हमारा जो कॉफ़ी है वो बहुत अच्छा बन के तैयार हो रहा है। तो इसके लिए इसके बाद इसे फिर से चला लेंगे ताकि इसमें कोई रेशे वगैरह ना रह जाएं। ये देखें, अब आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी बन के तैयार हुई है, देख सकते हैं आप। उसके बाद मैंने ये फैट वाला मिल्क ले लिया है, यानी क्रीम वाला दूध मैंने आधा लीटर ले लिया है। उसके बाद मैं इसे धीमी आंच पे पकाऊंगी दस से पंद्रह मिनट तक, ताकि इसकी मलाई जो है वो ऊपर आ जाए। ये देखिए, अब हम इसे भी खोल कर देख सकते हैं। ये मैंने पाँच मिनट तक ढक के रख दिया था। उसके बाद आप देख सकते हैं ये कितना थिक हो गया है। इसी तरीके से ये रहेगा और ये बहुत ही Tasty कॉफ़ी बन के तैयार होगी। अभी हम इसे बनाएंगे, आप इसे एक बार ज़रूर बना कर देखें। ये देखें, हम इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं एक हफ्ते तक। ये देखिए, हम इस मैं इसको स्टोर करके रखूँगी, इसलिए मैंने एक टिफ़िन में इसको देख सकते हैं निकाल लिया है।
अब इसे ढक कर स्टोर करने के लिए फ्रीज़ में रख देंगे। ये देखिए मैंने एक कप ले लिया है। अब हम कॉफ़ी बनाएंगे। चलिए इसमें तीन टेबल स्पून मैं ऐड करूँगी। ये देखिए, उसके बाद मैं इसमें गरम दूध ऐड करूँगी। ये हल्का गरम दूध है और ये मलाई वाला दूध है, इसको ऐड कर देंगे। उसके बाद इसको हम चम्मच से चला देंगे अच्छे तरीके से। जब ये अच्छे से चला देंगे तो उसके ऊपर कॉफ़ी पाउडर भी मिक्स कर देंगे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।